हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी जवानों, पूर्व सैनिकों और pensioners के लिए एक बड़ी खबर के ऊपर, जिसमें कि SUPREME COURT की तरफ से एक बड़ा फैसला आ रहा है। काफ़ी टाइम से दोस्तों ये SUPREME COURT में ये पेंडिंग था और इससे जो है जितने भी पूर्व सैनिक हैं, जितने भी pensioners हैं, उन सब के लिए एक काफ़ी रिलीफ मिलेगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं क्या ये लेटेस्ट अपडेट है और किस तरीके से ये सभी जवानों, पूर्व सैनिकों, केंद्रीय कर्मचारियों सबके लिए बेनिफिशियल है। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों देख सकते हैं ये जो इम्पोर्टेंट डिसीजन है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो है SUPREME COURT की तरफ से आया हुआ है। Supreme Court orders recovery of pay, आप देख सकते हैं recovery at the time of retirement. जो पे एंड अकाउंटिंग अथॉरिटीज़ हैं, जो नॉर्मली जब आप रिटायर होते हैं तो चेक किया जाता है कि आपके पास कुछ एक्स्ट्रा तो नहीं गया, कुछ आपका नो ड्यूज़, आपका सारा कुछ क्लियर है कि नहीं है। तो उस केस में क्या होता है, नॉर्मली जो है आपके पास एक साल रहता है और तब तक जो है लास्ट जाते जाते अगर आपके पास कुछ रिकवरी निकल आती है तो उस टाइम पे जो भी pensioners हैं, जो पेंशन पे जा रहे हैं, उनके लिए बड़ी दिक्कत होती है। तो अब जो है स्ट्रिक्टली जो आप देख सकते हैं कि by pay and accounting authorities है, उनको बताया गया है कि जो भी आपका रिकवरी है शुरुआत में जब आपको पता चलता है आप तभी ले लीजिए, क्योंकि जब रिटायरमेंट का टाइम होता है तब ज़्यादा जो है उनको ज़रूरत होती है। As per extant government policy based Supreme Court orders, recovery of pay and during last 1 year of service is impermissible in law. Therefore, depot record offices are requested to ensure that no recoveries during FSA are affected by PAOs. दोस्तों जो रिकवरी है, रिकवरी एक तरीके से गवर्नमेंट के खाते में जाती है, लेकिन रिकवरी को इतना डिले ना किया जाए कि वो लास्ट 1 ईयर में आए, क्योंकि लास्ट 1 ईयर में आप देख सकते हैं कि during last 1 year of service is impermissible in law. A copy of SAPCS letter number this this on the subject is forward herewith for info and necessary action please. तो दोस्तों देख सकते हैं जो रिकवरी जो सबसे मेजर होता है, कई लोगों के एक्स्ट्रा पैसे यहाँ मिल जाते हैं, लेकिन जब उनका लास्ट ईयर होता है उस टाइम पे हो सकता है वो पैसे उन्होंने खर्च कर दिए हो और उसके बाद से उनके कोई इनकम का सोर्स नहीं होता। उसके बाद उनको अगर उनसे रिकवरी की जाए तो वो उनके लिए बड़ा पेनफुल होता है। इसीलिए दोस्तों ये SUPREME COURT का एक बड़ा फैसला है। एटलीस्ट अगर टाइमली अगर पे एंड अकाउंटिंग अथॉरिटीज़ नहीं कर पाती तो उनके लास्ट ईयर में ये नहीं लिया जा सकता। दोस्तों, ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, pensioners के लिए और जवानों के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.